मैंने उनके बहुत अंदोलों देखे लेकिन उनको रोते हुए मैंने पहली बार देखा गोदी मीडिया की बात कर रहे है ना वो तो करेगी वो तो करेगी की रिपोटिंग कर रहे थे हमारा भाई जो नमनीत 26 जनवरी में शहीद हो गया है उसके बाद में चैनलों ने यह दिखाना स्टार्ट कर दिया कि भी सब लोग यहां से गाजी बोटर खाली हो गया है खाली हो गया है खाली उसी वज़े से नहीं हुआ था सिर्फ नमनीत को आजमी की जेब में उसकी फोटो है अभी यह बिल्कुल अभी है और और भी हमारी कम संगा पचास गाड़िया पीचे आ रही है कोरे की वज़े से लेट है सुवे का टाइम पर जूम देखना यहां पर कितना होता है खेल खेल तो गोधी मीडिया जो है वोई दिखा रही थी मीडिया बैक फैर कर गया किसान आंदोलन सार दिन से चल रहा था बड़ा शोर था सब कुछ ठीक था पत्रकार नहीं आ रहे थे लाल किला का मामला हुआ कैमरा उहां पहले से मौजूद था जिस सक्स ने जंडा फैर आया उसके विडियो सब के सामने है उसकी तस्वीरे सब क सामने है और सरकार को और मीडिया को मौका मिल गया मीडिया नहीं सांदोलन को डिमॉलिस कर दिया उसके बाद सरकार ने सोचा कि इसको खाली करवाया जाए कल दो दिनों से फिर वही सारे पत्रकार यहां आए और उनने किसान को नीचा दिखाना सुरू किया रोते हुए किसान की वज़े से पुरा अविवस्था फैल गया है मजे ले रहते हैं उसी में से एक आंसू टपक गया प्रेसर में था चारो तरफ से बैरिकेट कर दिया गया था जो किसान थे हैं उनको घेर लिया गया था राकेश्टिकायत को लगा मैं खुद गवा हूं उसका राकेश मारेंगे जैसे जेनियू में हमला हुआ था जैसे मुसल्मानों पर हमला हुआ था जैसे दलितों पर हमला हुआ था उनको लगा कि हमारे किसानों को मारा जाएगा वो एमोशनल हो गया उनके आंखों से आंसू निकला और नोंने कहा कि मैं मर जाओंगा लेकिन मैं अपने किस किसी के दूसरे के हाँ से मार नहीं खाने दूगा पुलिस चाहे तो गिरफतार कर ले लेकिन हमाले किसान पर कोई दूसरा डंडा कैसे चलाएगा मीडिया ने इस खबर को चटकारा लेना शुरू कर दिया और पूरे देश में दिखाएगा कि देखे किसान रो रहा है टिक है दर गए हैं रो रहे हैं बस क्या था बाजी पुलट गई पूरे देश के लोग एक जूट हो गए और सोसल मीडिया पर बार आ गई आप लोग अभी आया हैं या मैं उत्राखंड के बाजपुर से आया हूं और मैं आपको यह बात बात बता दूँ जो यह 28 नवंबर को जब और मेरा इलाज चल रहा है मैं जब हमारे नेता जी को मैंने जिन्दगी में पहली बार मैं उनके साथ बहुत रहा हूं मैंने उन्सके बहुत अंदोल ने देखें लेकिन उनको रोते हुए मैने नहीं ब्रक हैं मैं नहीं कहरा हूं मीडिया कि नो Пока करेगी इशिक जो जो गोद में बैठा हुआ जो गोद में पले हुए हैं गोदी मीडिया उसे बोले हैं तो कल से कल रिपोर्टिंग कर रहे थे हमारा भाई जो नमनीत 26 जनवरी में शहीद हो गया है उसके लिए सब लोग वहीं पर गहती है और उसके बाद में संसकार में लोग सब गए हुए थ यह खाली हुआ था सिर्फ नमनीत को संदांजली देने के लिए हम लोग फाइदा कर गया आप लोग को कल तो मीडिया का फाइदा हो जाए पर लेकिन कम से कम यह तो आपने तो दिखाई दिया ना उन लोगों को दिखा दिया मीडिया ने और जो शोशल मीडिया पे दो खापो की पंचायत हुई है आज मेलट पे पंचायत है हर्याना में लोग रात में कुछ कर रहे हैं रात बर जिंद में जाम कर दिया गया है तो असर तो हुआ है इसलिए मैं कहता हूं आपके पास एक मीडिया होना चीज इमांदार मीडिया हुआ गास के लिए देखिए देखिए नेता नेता वह जो निकले है अंस्याइस के निकलते हैं जिसका हेर्दे बिल्कुल कोमल होता है और सच होता है मगर मच्च के आंसू रोने वाले बहुत निता आपको मिलेंगे हमारे जैसा ये ये हमारा जो निता है ये रोने के बाद ऐसा निखा रहा है जैसा हीरा तरास के निकला है उसके बिल्कुल बिल्कुल ये बाद भाजी साब ने बिल्कुल सही कही कि वो हीरे की तरह निकल चुक चूर चूर हो जाएगा बाबा टिकात अमर रहे तो हमको इतना मेलक साहरात की हमें बरदास नहीं हो रहे तो हमेरे ताउजी आपको बरदास नहीं हो रहे था हूँ लोग तो दिखा रहे थे कि रोद हैं आपको निता डर्ग हैं दरे नहीं है हमारे अंदोलने की इन पूरी कोशिक करी है किसने बीजेपी सरकार ने गोदी मीडिया ने जो यहां पर मैं 26 जन्वर की जो लाल के लिए पर हुआ उसके लिए क्या कहेंगा आप लोग वो बहुत दुर्बाग पर हुआ हम उसके को संद्रें लेगे उसमें पर कारवाई होने चाहिए कि वह कंस्परेसी है जानवुचे करवाया किसने करवाए गया मैं बता रहा हूं ना वो बीज पीने वहां से सुरक्षा क्यों होटा ही लाल के लेगी मैं कह रहा हूंगी शोशल मीडिया पे सब लोगों ने या हम किसानों ने मैं कह रहा हूं वर्ल्ड में यह चीज पहल चुकी है कि वहां देखा है कि एक आदमी आता है तो सब को भढ़का के चला जाता है और उस वहां लोग सब रात में चलके आगें अभी आएं बिल्कुल अभी है रात में हम लोग आए 300 किलोमेटर हम मैं आया हूं हल्दवानी से और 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 वी हमारी हम संगा 50 गाडियां पीचे आ रही है कोरे की वज़े से लेट है सुबह के टाइम आप आप जूम देखना यहां पर कितन जरूरत ही अपना अंदोलन कायम रखना हमने अंदोलन जारी रखना है उसके लिए सहयोग चाहिए सहयोग के लिए आदमी चाहिए आदमी जितने ज्यादा होंगे उतना ज्यादा अंदोलन चलेगा तो क्या टीवी बाले तो कह रहे थे कि आप लोग गए खतम मामला खतम होई नी सकता है हमने वहां से इतने बंदों को कह जी आए कि सब नहीं पर पहुंचना है अंदोलन जैसा चल रहा था बिल्कुल वैसा ही हम शांती पून अंदोलन दोबारा से इस इतना लोग जूट ज चलना है और मैं रात के दस बजे घर से चोरी निकला हूं और में घरवलों को पता नहीं कि कहा जा रहा है और मैं नय कबरें उसमें सोरता पुरानी कबरें गया तो मैंने अलमारी खोली कपड़े निकाले कि ममी बोली कहा जा रहे हो मैंने बाजपूर में जूड बोला कि बा मादियम से कि जो टिकैजी को इतना लोगों ने मेडिया ने मेडिया ने जो बिल्कुल इतना उने गलत तरीके से दिखाया गया है और उने लगा कि हाँ भी मेरा किसी ने सहयोग नी करा या और लोगों ने किया हम लोग बता रहे हैं नमनीद के बारे में गए थे और ये बता हैं कि दुपैर से शाम तक जादे से जादे संख्या में हैं लोगी कठा होंगे आप दिखना और किसान मैं कह रहा हूं किसान लोग इतने आएंगे ना कि जैसे ये पहले भरा था वैसे ही भरा रहेगा दो दिन और दे दिन आप और शाम तक और कल का दिन और दिखना रात में तो कल रात तो खेल हो गया था आज रात खेल खेल तो गोदी मीडिया जो है वोई दिखा रही थी और मेरी बताईए ड्हाई- जो आदमी जो नमनीत भाई था तो उसके उसमें गए हुए थे लोग मैं इसलिए बार-बार ये आपसे बता रहा हूँ ये मीडिया कुछ भी दिखाए तो ये गोदी मीडिया तो कुछ भी कर सकती है कुछ भी दिखा रहा हूं रात सुचिये रात नहीं नहीं में तुगा ये आप एक दिन ना सो के दिखाए इन जमीनों पर तब आपको पता चलेगा कि ये लोग क्यूं है ये लोग देश दुरोही है कि देश बनाने बाई लोग है ये देखिए आपकी हार काप जाएगी आप दर्द से पागल हो जाएगे हार काप जाएगी ये किसान है सहाब य किस तरह से किसान है हार काप जाएगी यह ताकत है राकेश्टिक एल्ट की और उन्हों दिखाया है खुले आसमान के नीचे आप घरों में हीटर लगा के सो रहे सरकार और किसान यहां इस तरह से तल्स सोजल मीडिया पर वायरल हो रही है आप लोग एकदम हीले नहीं है यहीं पर रहे हैं यह पर अजह हो रहे चूने से लगता है कि हाथ गल जाएगा यह हमें भगवान ने हिंदी है हमारा मन नहीं कर रहा था जाने को अगर हम आज चले जाते हैं तो हमें बहुत शर्मिंदगी महसूस होती कि हम अपने भाईयों को शोड़कर अकेला यहां पर आगे घर में आपको पता है पूरा देश आप लोगो देख रहा है एक बच्चा भी था आप लोगो के साथ वो भी अभी ट्राली में सो रहे हैं बच्चों को भेज दिया था क्या कहेंगी दादी यह कहागी पी तीनों कुनून वापस हो जाएं तो सब कसान घर चले जाएं ठाब ठंड का मुक्या है आपको लगता है इसमें राजनीती है कॉंस्पड लगता है इन लोगों में बताइए इनको परेड करने दिया गया लालकिला पहुचा दिया गया वहाँ कैमरे लगे थे कल दो दिन जो मीडिया नहीं नाटक किया है तंडब किया है आप कलपना नहीं कर सकते हैं बैक फैर हो गया उसी मीडिया ने वो किसानों को रोते हुए लाठी खाते हुए बेज़त होते हो दिखाने आये थे उसी मेरा केश टिकायत के कांसू निकल गए उसने देश को जोड दिया कल तो बहुत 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 शाम में तो बहुत बुरी स्थिती हो गई थी हम चले गए थे कुछ साथ के थे जो ले गए लेकिन हमें अच्छा नहीं लग रहा था जाने हम अभी रास्ते से वापस आये हैं मैं अभी पहुंची हो यह लोग गय हुए थे अभी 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 पहुंचें जस्ट अभी देखिए आप हम लोग यहां पर दो थे दो से तीन हो उसको लेकर मीडिया ने जिस तरह से बदनाम किया है किसानों का अपकल्पना नहीं कर सकते हैं मीडिया वही दिखाने आई थी कि कैसे किसान को मारा जा रहा है कैसे रौंदा जाएगा संजोग से राकेश टिकेत के आंसू निकल गए हैं वो इमोशनल हो गया और वो वीडिय जब मीडिया ने उनको लाचार बेवस अमिस देवगान एक एंकर है उसने कहा कि देखो कैसे रो रहा है उसके बाद जिस तरह से उन लानत मलानत की गई जिस तरह से जलील किया गया टेलिविजन चैनलों पर एंकरों पर जिस तरह से मुठी भर समर्थक इसी बिरीज के पिटा ही दिखाने आई थी इनकी लाचारी बेवसी बेचारी दिखाने आई थी कल से ही तै हो गया था कि आंदोलन खत्म हो गया साम तो कुछ ट्वीटर पे रिपोर्टरों ने ट्वीट कर दिया था कि आंदोलन खत्म हो गया जैसे उनको पहले से पता है जैसे अर्णव ग किसान ने ता कि उसने देश को जोर दिया थे मेडिटेशन कर रहे थे और यह पील कर रहे थे दुनिया से किसी को मारे ना सताय नहीं अपील हम लोग कर रहे थे अबीद थी कि एक बार फिर से एक जूरता आ जाएगे। कि पूरे पंजाब, हरियाना, यूपी के लोग जो हैं वो गाजी पूर बॉडर की तरफ कुछ कर गए हैं। शम्मु कुमार सिंग नेशनल दस्तक दिल्ली नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं। फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं। निसल दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे